नमस्कार, आप देख रहे हैं rewari update और आज 20 जून का कोरोना बुलेटिन जिला प्रशासन की तरफ से जारी कर दिया गया है, जिसमें ये बताया है कि आज जिले में 7 नए पॉजिटिव केस कंफर्म हुए हैं और अब जिले में जो पॉजिटिव केसों की संख्या है वो बढ़कर 158 हो गई है, जिनमें से 70 लोग स्वस्थ होकर अपने घर पहुंच चुके हैं। आज जो पॉजिटिव केस आए हैं वो शहर और ग्रामीण क्षेत्र दोनों से संबंध रखते हैं। पॉजिटिव केसों में एक केस धावड़ा से, एक तुर्कियाबाद से, एक यादव नगर से, एक अजय नगर से और सैयद सराय, गोठड़ा टप्पा व रामगढ़ से भी एक एक केस आज कंफर्म हुआ है। आपको बता दें कि अभी तक जिले से 4251 सैंपल्स लिए गए हैं, जिनमें से 158 लोग पॉजिटिव पाए गए थे, जैसा कि हमने आपको पहले बताया, और उनमें से 70 लोग स्वस्थ होकर अपने घर पहुंच चुके हैं और 80 लोग अभी भी एक्टिव हैं, जिनका अलग अलग अस्पतालों में या फिर उनको उनके घरों पर ही आइसोलेट किया गया है, जहां उनका इलाज किया जा रहा है। आज भी जो पहले पॉजिटिव केस मिले थे उनकी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के आधार पर 115 सैंपल्स लिए गए हैं और अभी 259 जो सैंपल्स है उनकी रिपोर्ट आना अभी बाकी है। इसके साथ ही हम आपको ये भी बता दें कि जिला प्रशासन की तरफ से जो हेल्थ बुलेटिन जारी किया जाता है वो शाम को रोजाना 5 से 6 बजे के बीच किया जाता है। हालांकि कई बार सुबह हम आपको जानकारी मुहैया करा देते हैं कि कितने लोग पॉजिटिव कंफर्म हुए हैं या फिर ठीक हुए हैं, लेकिन सही जानकारी शाम को जब 5 से 6 बजे तक के बीच जो हेल्थ बुलेटिन जिला प्रशासन की तरफ से जारी किया जाता है उसमें आती है। हालांकि जो स्वास्थ्य विभाग की तरफ से सुबह कई बार हम जानकारी जुटाकर आपको बताते हैं वो सही होती है, लेकिन जो मरीज हैं वो अपना पता सही नहीं लिखाते, इसलिए सुबह और शाम की जो रिपोर्ट है वो मिसमैच होती है। इसलिए अब हमने फैसला किया है कि जो शाम को सही डिटेल्स मतलब 5 से 6 बजे के बीच जो हेल्थ बुलेटिन जिला प्रशासन की तरफ से जारी किया जाएगा वही हम आपको बताएंगे और वही सही होगा। आपको बता दें कि जिले में जो पॉजिटिव केसों की संख्या है वो लगातार बढ़ रही है। हालांकि जो ठीक होने वाले मरीज हैं उनकी संख्या भी काफी ज्यादा है और लगातार लोग जो मरीज हैं वो स्वस्थ होकर अपने घर लौट रहे हैं और जो फिलहाल एक्टिव मरीज हैं उनकी हालत भी में भी लगातार सुधार बताया जा रहा है और वो भी स्वस्थ होकर जल्द घर लौट आएंगे।